जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel stand BPSC में। दोस्तों बहुत बड़ा अपडेट, बहुत here is happy piece of news for you to all ANM CBT qualify student. This is the big achievement here today. खैर मतलब मेरा कहने का मतलब है कि बहुत बड़ा अपडेट है, ठीक है, थोड़ा सा निकल जाता है फ्लो फ्लो में, इंसान जानते हैं कि ज़्यादा खुशी वाली बात होती है तो ठीक है, यही मतलब खुशी हमें पहले से आप लोगों के लिए लगा था। और शुरू से अंत तक मेरा कोई भी वीडियो देखिए, ठीक है, हो सकता है एक शब्द इधर से उधर जुबान है थोड़ा सा लटपटा जाते हैं, लेकिन मैंने जो वादा किया था उस वादे के मुताबिक अभी सीबीटी क्वालिफाई बना हुआ है। और अभी जो मैं बता बताने वाला हूँ अपडेट, आपको इतनी खुशी मिलेगी, इतनी खुशी कि आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। सच शुरुआत में कुछ क्षणों के लिए पराजित हो सकता है, डगमगा सकता है, लेकिन हार नहीं सकता है, ठीक है। हम लोग पागल तो हैं नहीं भाई, या मतलब ऐसे अनकॉन्शियसनल तो है नहीं कि मतलब कुछ भी जो हम लोग बोलते हैं वो सब प्री प्रिडिक्शन के आधार पे है। कुछ कुछ बातें जो होता है गुप्तों के मुताबिक, जो हमारे गुप्तचर हैं, जो हमारे एएनएम दोस्त मान लीजिए, फ्रेंड मान लीजिए, सिस्टर मान लीजिए, जो भी, ठीक है, वो लोग हैं, उनके मुताबिक जो भी मैंने बातें बताया वो सब अभी तक लेवल पर है और बोनस पॉइंट लेवल पर है हम लोग। तो चलिए वीडियो में बता देते हैं आज क्या क्या हुआ और आगे आप लोगों को क्या क्या हो सकता है। बस थोड़े से क्षण की ज़रूरत है, बस उसके बाद तो ज्वाइनिंग लेटर की बात है। चलिए, हालांकि वीडियो शुरू करने से पहले आज बातें क्या क्या मेरे पास सारी बातों का इन्फॉर्मेशन आ चुका है और बस आपको सुनने की ज़रूरत है। बस दो से तीन मिनट लगेगा, कृपया कर कर माइंड को कंसंट्रेट कर कर कंसंट्रेशन के साथ इस वीडियो को देखिएगा और सुनिएगा, ठीक। और स्पेशल thanks जो आप लोगों के ग्रुप की एक नेतृत्व करता है सीबीटी क्वालिफाई की तरफ से, संगीता संगीता जी हैं, ठीक है, वो भी हमारे सीनियर ही हुए, एलएलबी किए हुए हैं, एज ए एडवोकेट हैं, तो उनका भी इसमें बहुत बड़ा योगदान है। और सभी का, जिसने घर से लेकर आप ऑफलाइन से लेकर धरातल से लेकर ऑनलाइन तक जिसने भी समर्थन दिया, उस सब का आज मेहनत रंग लाया है। और क्या रंग लाया है आपको ये वीडियो देखकर मालूम चल जाएगा। देखिए, मैंने एक वीडियो बनाया था कल 9 अप्रैल को दोस्तों, ठीक, 9 अप्रैल को एक वीडियो बनाया था, तो उसमें एक मेरे हमसे थोड़ा सा बोलने में पॉइंट मिस्टेक हुआ था कि वहाँ पर पीके शाही की गलती नहीं था। कल जो उन लोगों के मौलवी सर जो हैं, वरिष्ठम हैं, सीनियर एडवोकेट हैं, वो उनके तरफ से ही बार बार ही क्या हुआ, पेशगी दायर किया जा रहा है डेट लेने के क्रम में, ठीक। उन लोगों ने ही कल ज़्यादा, हालांकि उन लोगों ने ज़्यादा समय मांग लिया था, लेकिन High Court ने मना कर दिया कि एक दिन का देंगे। आज क्या हुआ देखिए, आज होता है मौली जब बहस दोनों तरफ से शुरू होता है, ठीक, पीके शाही बोलते हैं, अशोक सर भी बोलते हैं, जितने एडवोकेट संगीता जी हो गए, ये सब लोग एडवोकेट के रूप में ये लोग थे साथ में, तो उन लो, उन लोगों की तरफ से जब बहसबाजी हुआ तो बोल रहे हैं कि मिलॉर्ड देखिए, हाँ, मौलवी मौलवी सर के जो एडवोकेट हैं वो बोल रहे हैं वो कि अनीता वाले अनीता जी वाले केस में कि सर देखिए हम here I am new new advocate, I have no idea to tell about that case. मतलब कि मिलॉर्ड मैं इस केस में अभी न्यू हूँ और मुझे जानकारी पूरी तरह से नहीं है, इसलिए कृपया कर कर मुझे कुछ और डेट चाहिए। और डेट लेने का कारण यहाँ पर पॉइंट है। कुछ लोग बोलते हैं कमेंट में कि सर पॉइंट वाली बात नहीं बोलते हैं, तो मिलॉर्ड साहब देखिए दोस्तों ये पॉइंट वाली बात है। ये लोग डेट पर डेट इसलिए लिया जा रहा है कि ताकि जो सीबीटी क्वालिफाई है उनका पैसा जल्द से जल्द खत्म हो जाए। और आपको मालूम है कि एक हेयरिंग में बहुत ज़्यादा पटना High Court में पैसे लगते हैं। एक पॉइंट है। दूसरा, अनीता जी वाले केस में जो उनके एडवोकेट हैं, जूनियर एडवोकेट साहब जो खड़े हुए हैं वो बोल रहे हैं कि हम न्यू हैं और हमें कुछ डेट चाहिए, अगले डेट में हम पूरा फाइनल हो जाएगा। तो अब माननीय उच्च न्यायालय के जज साहब बोलते हैं कि देखिए इसके बाद आप लोगों के पास कोई बहाना नहीं रहेगा कि डेट पर डेट लीजिए। चलिए लास्ट एक अनाउंस आप लोग के रिक्वेस्ट पर एक डेट और दिया जाता है ताकि आप भी संतुष्ट हो जाए, क्योंकि बिहार सरकार का बात है, ठीक है, राज्य के हित का फैसला है, इसलिए आप भी न चुके, ठीक है, जितना कसर है आप लगा लीजिए। यहां तक बात आ गया। अब देखिए अशोक सर यहाँ पर बोलते हैं कि देखिए अशोक सर बोले कि आप कल का ले लीजिए, तो वो लोग बोल रहे हैं लोग क्या कि नहीं कल हम प्रिपेयर नहीं है, अभी हमको थोड़ा सा और डीपली स्टडी करना पड़ेगा इसमें। तो चूंकि देखिए जो जूनियर एडवोकेट थे उन्हीं के बदौलत मौलवी सर ने उनको खड़ा कर दिया कि एक पॉइंट मिल जाएगा, ठीक। ये मैटर आप लोग समझ रहे हैं क्यों क्या हो रहा है। उसके बाद आपको भी मालूम है कि सीबीटी क्वालिफाई का पूरा दुनिया समर्थन कर रहा है, पूरा एग्जाम का समर्थन तो भारत के साथ साथ अमेरिका, चीन, रूस, ये देखिए सब कोई एग्जाम का समर्थन करता है। उनके वैसे बड़े बड़े देशों में भी ये क्वालिफाई एंट्रेंस की बात कही जाती है। ऐसे बहुत सारे केसेस हैं वर्ल्ड लेवल पर, ठीक। तो खैर वहाँ तो हम लोग जाएंगे नहीं, लेकिन यहाँ पर बात हम लोग का स्टेट लेवल का है, बिहार वर्सेस, चूँकि जो उन लोगों के एडवोकेट हैं तो उन लोगों का कहना है कि हम जितना डेट लेंगे उतना बेनिफिट मिलेगा, ठीक। तो बेनिफिट मिलेगा भाई किस रीजन पे? सीबीटी जो क्वालिफाई नहीं है या जो संविदा कर्मी वाले हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस वाले हैं, तो आपको भी यहाँ समझना होगा। आप लोग नहीं समझते हो तो बहुत बड़े प्रॉब्लम फंस जाते हो। आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस वाले हैं, अगर आप भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपके लिए भी इम्पोर्टेंट है। आपको भी, आप भी बोल सकते हैं कि क्यों, आखिर क्या रीजन है, क्या बार बार डेट ले रहे हैं।
पिरा तो दोनों आदमी रहा है। अरे भाई किसी के किसके पक्ष में फैसला जाएगा, आप अपना जो भी एविडेंस लगा रहे हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर मान लीजिए आप लोगों को भी तो गुमराह कर रहे हैं आपके एडवोकेट लोग की बार बार डेट पर डेट लेकर, जब इतने दिन से जब आप केस जीत चुके हैं पहले ही एक बार, तो आपके पास तो कॉन्फिडेंस लेवल हाई होना चाहिए, फिर डेट पर डेट लेना ये कहीं से भी उचित नहीं है। चलिए एक बार डेट मिल गया है, नेक्स्ट डेट जो है वो 18 अप्रैल का है, ठीक। इसमें देखिए एक और पॉइंट बता देते हैं दोस्तों, आज मेन चीज जो क्या हुआ है, बीटीएससी ने एक और एलपीए के लिए मांग वहां पर लगाने के लिए अपना बात बोला कि महाशय देखिए एक ये ऐसा पॉइंट वाली बात है कि वैसे कुछ स्टूडेंट हैं जिनके पास जिनकी सर्टिफिकेट जिनकी डिग्रियां है वो बीएनआरसी से रजिस्टर्ड नहीं है, तो वैसे केसेस में हम स्टूडेंट को नहीं रखेंगे, ठीक। अगर जिनके पास बीएनआरसी का रजिस्ट्रेशन नहीं है उनको भी साफ तौर पे हम नेग्लेक्ट करेंगे और उनके स्थान पर जिनका बीएनआरसी रजिस्टर होगा उसको हम मान्यता देंगे, उसको वरीयता देंगे, ठीक। तो बिहार सरकार ने एक और एलपीए लगाने की बात बोला है और वो लगा ही देगा। जब बात हो गया, लिखित सब चीज़ रेडी हो गया तो ये लगने वाला है और लग जाएगा। आपको एलपीए नंबर भी अभी नहीं बता सकते हैं हम, ठीक, कुछ बॉन्डेड है। उसके बाद जो पीके शाही थे, पीके शाही ने भी आज बहुत अच्छा अपना स्टेटमेंट दिया, खासकर स्पेशली जो जो लगे हुए थे इसमें बहुत सभी लोगों ने अपना अच्छा योगदान दिया है और इस योगदान के साथ, इस उम्मीद के साथ हम इतना कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकते हैं कि हम लोग ये मंजिल है, ठीक, यहाँ तक पहुँच गए हैं और कॉन्टैक्ट बेसिस वाले अभी यहाँ हैं। अब समझिए इशारों इशारों में हम क्या बोलना चाह रहे हैं कि कहाँ जाएगा ये रिजल्ट, आप समझ रहे हैं, ज़्यादा आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए देखिए ये क्या है, ये कहने का मतलब क्या है, एकता में ही बल है, ठीक है। आप लोग बिखर जाएंगे तो कुछ नहीं होगा। जो लोग भी आपका समर्थन कर रहे हैं, स्पेशली जो संगीता जी हैं, जो लोग पूजा जी हैं, ये लोग सब केस किया है लोग, इनका आप लोग समर्थन कीजिए और इन्हीं लोगों के बदौलत और ख़ासकर उसमें हम अपने मुंह से कुछ नहीं बोलेंगे, जो जो लोग योगदान कर रहा है उसका समर्थन दीजिए और जीत लीजिए इस केस को, ठीक, क्योंकि आप बहुत मंजिल तक पहुंच गए हैं, बस मिठाई खाने का अब देर है, ठीक है, अंधेर है, देर नहीं है, कहावत है ना। तो इसीलिए मैंने शुरू में ही बोला था कि जो भी होगा अच्छा होगा। और मैं क्यों इतनी आवाज़ें उठा रहा हूँ, आवाज़ें उठा रहा हूँ तो कुछ ना कुछ रीज़न होगा ना, ऐसे तो हम भी नहीं उठाते हैं, ऐसे नहीं बोलते हैं। हर चीज़ बोलने के पीछे कुछ ना कुछ कारण होता है दोस्तों, तो ये कारण आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। यही था पॉइंट। नेक्स्ट डेट 18 अप्रैल को मिला है और 18 अप्रैल को अब High Court ने भी बोल दिया है कि अब आपको कोई एक्सक्यूज का बहाना नहीं मिलेगा, आप कोई एक्सक्यूज नहीं लगा सकते हैं। तो अब वैसे भी चार दिन कोर्ट बंद है, तो इन चार दिन कोर्ट बंद होने के कारण आपको 18 नहीं तो समझ लीजिए चौदह तारीख को डेट मिल जाता हम लोग को, ठीक, चौदह अप्रैल को डेट मिलता है। चौदह अप्रैल को हालांकि अंबेडकर जयंती भी है तो उस दिन सरकारी छुट्टी है तो उस दिन नहीं होगा। और कल ईद है। तो चलिए जो लोग वीडियो देख रहे हैं, हमारे जो भी हिंदू मुस्लिम एएनएम दोस्त है, सिस्टर है, उनको ईद के भी बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं। आप लोग खूब ईद इंजॉय कीजिए। क्या बनता है ईद में? सेवई वगैरह बनता है ना, चलिए खाइए खूब और इंजॉय कीजिए और जीत के साथ बहुत बड़ा अपडेट मिलेगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जैसा अपडेट होगा हम आप लोग के साथ जुड़े रहेंगे और ऐसे ही खबरों को देखने के लिए देखते रहे STAND BPSC. ठीक है, बाय बाय, अपना ख्याल रखें और लड़ते रहे। संघर्ष।